Hello students, welcome to Step Up Academy. My name is Surbhi Tiwari और मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ Step Up Academy में। आज हम पढ़ने वाले हैं Light Reflection and Refraction का NCERT सॉल्यूशन। अब आप कहेंगे कि ये तो हमें दूसरे चैनल्स पे भी मिलेगा, तो हम यहाँ क्यों पढ़ें? तो भाई कॉन्सेप्ट क्लियर कर, करते करते मैं आपको बहुत सारे ऐसे टिप्स बताने वाली हूँ, ऐसी ट्रिक्स बताने वाली हूँ जिनसे आप क्वेश्चन को बहुत इजीली याद रख पाएंगे और सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करेंगे NCERT सॉल्यूशन। इसको शुरू करें उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि टेक्स्ट बुक के अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं वो हमने ऑलरेडी हमारे पिछले वीडियो में कवर कर लिए हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है कि बुक के अंदर के क्वेश्चंस का सॉल्यूशंस क्या है, उनका कॉन्सेप्ट क्या था, तो ये सारी चीज़ें एक बार ज़रूर देख लें। तो चलो शुरू करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। बिल्कुल जाइएगा मत, ध्यान से देखते रहिएगा। पहला क्वेश्चन क्या है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। Which one of the following material can not be use to make a lens? अब आप लेंस किसकी मदद से नहीं बना सकते? आप कहेंगे कि मैम ऑब्वियस सी बात है, वाटर, प्लास्टिक, ग्लास या क्ले। ग्लास के अलावा तो सारे ऑप्शंस बेकार हैं, लेकिन यहाँ पे सवाल ये नहीं है। सवाल भले ही उन्होंने आपसे ये पूछा होगा कि लेंस किसके मदद से बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको वाटर, ग्लास, प्लास्टिक, क्ले चारों ऑप्शन दिए हुए हैं और ये पूछा है कि किसकी मदद से नहीं बना सकते हो। अगर ये पूछता कि किसकी मदद से बना सकते हो तो आप ग्लास लिख देते, लेकिन नहीं बना सकते तो भाई ग्लास, वाटर भी ट्रांसपेरेंट मटेरियल, दैट मीन्स कि हम उसमें कहीं ना कहीं, अ, Refraction हो सकता है, ग्लास में भी होगा, प्लास्टिक में भी Refraction हो सकता है, अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक है तो। लेकिन क्ले एक ऐसी चीज़ है कि जिसके थ्रू Refraction बिल्कुल भी नहीं होगा। दैट मीन्स कि क्ले से हम कहीं भी कदापि नहीं, अ, जो लेंस है वो बना पाएंगे। तो सही ऑप्शन क्या होगा? क्ले। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है the image formed by a concave mirror is observed to be virtual, erect and larger than the object. Image कैसे मिल रही है कॉन्केव मिरर में? Virtual, erect and larger. Where should be the position of object? अब between principal focus and centre. अब देखिए सारे ऑप्शन पढ़ूं, इतना टाइम लगाऊं, उससे बेहतर है कि मैं फटाफट से आपके सामने कॉन्केव मिरर का रे डायग्राम बना देती हूँ या फिर कॉन्केव मिरर के सारे पॉइंट्स बना देती हूँ। तो ये होता है पोल, ये है फोकस, ये है सेंटर एंड अब देखते हैं कि क्या पोजीशन है। Between the principal focus and centre of curvature, क्या ऑब्जेक्ट यहाँ होना चाहिए तब जाकर के हमें वर्चुअल, इरेक्ट और लार्ज इमेज मिलेगी। At the centre of curvature, क्या मैं ऑब्जेक्ट को यहाँ रखूं, या फिर beyond the centre of curvature, क्या मैं ऑब्जेक्ट को यहाँ रखूं, या फिर between the pole of the mirror and its principal axis, या फिर, अ, पोल और, अ, आपके प्रिंसिपल, क्या between the pole of the mirror and its principal focus.
अब देखिए दोनों ही पे, अच्छा centre of, sorry sorry sorry, एक, एक मैंने पहली चीज गड़बड़ कर दी। ए पॉइंट जो है वो है बिटवीन सेंटर एंड फोकस और ये वाला पॉइंट डी है, ये है ए। तो हमें कौन सी पोजीशन पर वर्चुअल, इरेक्ट और एनलार्ज इमेज मिलेगी? तो आप बच्चों याद रखिए कि कॉन्केव मिरर एक ऐसा मिरर है जिसकी सारे ही केसेस में, चाहे इमेज यहाँ हो, यहाँ हो, यहाँ हो, यहाँ हो, इन सारे केसेस में आपको जो इमेज मिलती है वो रियल एंड इन्वर्टेड मिलती है। और साइज कैसा होता है, अलग-अलग, जितनी दूर ऑब्जेक्ट रखा होगा उतना छोटा इमेज बनेगी और जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मिरर के पास आता जाता है बड़ी एनलार्ज इमेज मिलती है। तो एक ही केस ऐसा है कि जब फोकस और पोल के बीच में अगर ऑब्जेक्ट रखा होता है तो इस केस में हमें जो इमेज मिलती है वो काफ़ी ज़्यादा एनलार्ज्ड होती है, क्योंकि ये दोनों लाइट रिफ्लेक्ट होने के बाद मिरर के सामने नहीं मिलती, तो हम इन्हें वर्चुअली पीछे की तरफ मिलाते हैं और इस तरह से हमें जो इमेज मिलती है वो एनलार्ज्ड, वर्चुअल और इरेक्ट मिलती है। तो सही ऑप्शन होना चाहिए option number D, that is between the pole of the mirror and its principal focus. तो आई होप ये क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया है और हम बढ़ेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ फटाफट से। तो where should an object be placed in front of a convex lens to get a real image of the size of the object? अगर मेरे पास कॉन्वेक्स लेंस है तो अगर मुझे रियल इमेज चाहिए, to get a real image of size of the object, तो मैं ऑब्जेक्ट को कहाँ रखूं? अब क्वेश्चन किसका है? लेंस का है। अब कॉन्वेक्स लेंस एक ऐसा लेंस है जिसमें काम ये कॉन्केव मिरर की तरह करता है, मतलब ऑब्जेक्ट जितना दूर रहेगा उसकी पॉइंट साइज इमेज बनाएगा और जैसे जैसे आप इसके ऑब्जेक्ट को पास लाते जाओगे ये आपको उसकी साइज जो है ना वो बड़ा करके देता जाता है, ठीक है ना। तो जब आप ऑब्जेक्ट को कहाँ रखते हो, जब आप ऑब्जेक्ट को उसके सेंटर पर रखते हो तो ये एक ऐसा केस होता है कि तब आपको रियल इमेज मिलती है और इन्वर्टेड इमेज मिलती है। तो सही ऑप्शन क्या होना चाहिए? एट द प्रिंसिपल फोकस? बिल्कुल नहीं। अगर फोकस पे रखेंगे तो आपको थोड़ी एनलार्ज इमेज मिलेगी, सेम साइज नहीं मिलेगा। At twice the focal length, अब ट्वाइस द फोकल लेंथ क्या होती है? तो ये है आपकी फोकल लेंथ और इसके जस्ट डबल पर होता है सेंटर, तो जिसको हम कहते हैं twice focal length, twice the focal length, twice the focal length बोले या फिर आप इसे सेंटर बोले, दोनों ही एक बात है। तो जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, ट्वाइस द फोकल लेंथ पर अगर ऑब्जेक्ट को रखोगे तो आपको सेम साइज मिलेगा। इन्फिनिटी पर रखेंगे तो छो-, छोटी इमेज मिलेगी। Optical centre and principal focus के बीच में रखेंगे तो काफी बड़ी और वर्चुअल इमेज मिलेगी। तो ये ऑप्शन भी गलत है। तो सही ऑप्शन है option number B, at twice the focal length. यहाँ अगर हम फोकल लेंथ पर रखते हैं तो उस केस में हमें जो इमेज है वो काफी, अ, कैसी मिलेगी, रियल मिलेगी। हालाँकि यहाँ पे, अ, ये जो डायग्राम है ये कॉन्केव लेंस का गलती से लग चुका है, ये बिल्कुल भी डायग्राम इसका नहीं है। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाँ, a spherical mirror and a thin spherical lens have each a focal length of minus fifteen centimetre. अब मैंने आपको एक स्फेरिकल मिरर दे दिया और मैंने आपको एक स्फेरिकल लेंस दे दिया है जिसकी फोकल लेंथ माइनस फिफ्टीन है, तो the mirror and lens are likely to be क्या? अब देखिए फोकल पॉइंट किसको कहते हैं, तो कॉन्केव मिरर और अगर मैं आपसे बोलूँ कॉन्वेक्स मिरर, इनके केस में फोकल पॉइंट कहाँ होता है? तो कॉन्केव मिरर का फोकल पॉइंट जो है ये इसके सामने की तरफ होता है, ये <clears throat> कॉन्वेक्स के केस में फोकल पॉइंट इसके पीछे की तरफ होता है। कार्टेशियन साइन कन्वेंशन रूल ये कहता है कि अगर मैं यहाँ पे इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करूं, आई होप आपको ये लाइन ड्रॉ दिख रही होगी, तो ये आपके ग्राफ की तरह हो जाएगा, है ना। मतलब बिल्कुल पोल से अगर मैं एक नॉर्मल लाइन ड्रॉ करती हूँ X axis and Y axis, तो जो भी एक्स एक्सिस पर लेफ्ट साइड की राइट साइड की तरफ होते हैं, ठीक है, किस तरफ होते हैं, लेफ्ट साइड की तरफ, तो हम उसे क्या लेते हैं, तब हम उसे लेते हैं नेगेटिव, और जितने भी पॉइंट्स या फिर वैल्यूज आपके राइट साइड पे होती है उन्हें आप पॉजिटिव लेते हो। तो अब देखो यहाँ से पोल और एफ की दूरी जो है, फोकस की दूरी जो है, उसे हम फोकल लेंथ कहते हैं। तो इसका मतलब किसकी लेंथ पॉजिटिव होगी और किसकी नेगेटिव होगी, कॉन्केव मिरर जो है यहाँ से ये आपको नेगेटिव मिरर देगा, कॉन्केव मिरर ये कैसी आपको फोकल लेंथ देगा, नेगेटिव, इसकी नेगेटिव फोकल लेंथ होगी, ठीक है। और कॉन्वेक्स लेंस आपको, कॉन्वेक्स मिरर कैसी फोकल लेंथ देगा, पॉजिटिव, ठीक है। तो एक आंसर तो हमारा क्लियर है कि स्फेरिकल मिरर की बात करें तो कॉन्केव लेंस जो है ये इसका आंसर होना चाहिए, तो मिरर इज कॉन्केव। अब लेंस कौन सा होना चाहिए, तो देखिए लेंस के केस में ये रहा आपका कॉन्वेक्स लेंस और ये रहा आपका कॉन्केव लेंस। अब अगर मैं यहाँ पर पॉइंट्स बनाती हूँ तो ये है आपका C, ये है F1, ये है F2 और ये है C2। अब आप बोलेंगे कि इसमें तो दो दो फोकस हैं, दो दो सेंटर है, तो हम किसको माने कि इसकी फोकल लेंथ किसके थ्रू हम कैलकुलेट करें? तो भाई जहां पर भी इमेज बनती है वहां पर होती है इसकी फोकल लेंथ। अब कहाँ इमेज बनती है, अगर मैं कॉन्वेक्स लेंस की बात करूं तो कॉन्वेक्स लेंस के केस में सारी लाइट रे जो पैरेलल होती हैं वो फोकस पे आकर मिलती है यहाँ पे, मतलब कौन से साइड पे, राइट साइड पे, ठीक है। तो दैट मीन्स कि कॉन्वेक्स लेंस जो है आपका, ठीक है, उसकी फोकल लेंथ क्या हो गई है यहाँ से, पॉजिटिव, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कॉन्केव लेंस जो है आपका, ठीक है, कॉन्केव लेंस जो है इसमें क्या होता है, ये लाइट रे यहाँ से डाइवर्ज हो जाती है, तो हम इन्हें वर्चुअली मिलाते हैं इस फोकस पॉइंट पर। दैट मीन्स कि इस केस में कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ नेगेटिव होती है। तो सही आंसर क्या होना चाहिए, स्फेरिकल मिरर और स्फेरिकल लेंस जिसकी दोनों की फोकल लेंथ माइनस होगी वो कौन सा होगा, तो वो होगा आपका कॉन्केव, बोथ कॉन्केव, ठीक है। सही आंसर है बोथ कॉन्केव।
ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, no matter how far you stand from mirror your image appears erect, the mirror is likely to be plane, concave, convex, either plane और कॉन्वेक्स। अब देखिए प्लेन मिरर, कॉन्केव और कॉन्वेक्स। अब कॉन्केव मिरर एक ऐसा मिरर है <clears throat> जहाँ आपकी इमेज जो है वो इरेक्ट ना दिख करके इन्वर्टेड भी दिख सकती है, इसीलिए कॉन्केव मिरर तो आंसर नहीं है। लेकिन प्लेन और कॉन्वेक्स मिरर जो है ये दो ऐसे मिरर हैं <clears throat> जिसमें आपको इमेज हमेशा कैसी दिखाई देगी, इरेक्ट दिखाई देगी। तो इसलिए इसका सही ऑप्शन क्या होना चाहिए, ईदर प्लेन और कॉन्वेक्स। ठीक है, चलिए, तो ईदर प्लेन और convex is the right option. Now let's move on to our next question. So, which of the following lenses would you prefer to use while reading small letters found in dictionary? अब भाई छोटे-छोटे लेटर्स पढ़ना है तो कैस, आप कौन सा लेंस यूज करोगे जब आप डिक्शनरी पढ़ते हो? ठीक है, मेरी आवाज़ थोड़ी आज शायद, अ, <clears throat> गला खराब होने की वजह से डाउन लगे, लेकिन क्या है ना कि बच्चों को पढ़ाने का जो जोश है ना वो कभी भी ख़त्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर टीचर जोश में रहता है तो बच्चा ऑटोमेटिकली जोश में आ जाता है और टफ से टफ क्वेश्चन को भी आसानी से सॉल्व कर लेता है। तो यहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन बता रही थी कि अगर डिक्शनरी को आपको रीड करना है तो आप क्या करेंगे, बहुत दूर तो डिक्शनरी को रखेंगे नहीं, लेंस को रखेंगे और ये देखेंगे कि आपको बड़े-बड़े शब्द मिल जाए। तो इस केस में आप कौन सा लेंस यूज़ करेंगे? तो भाई एक लेंस ऐसा है जो कि आपको हमेशा छोटी इमेज देता है, वो है कॉन्केव लेंस, और एक लेंस ऐसा है जो पास आने पर आपकी बड़ी इमेज बना देता है। तो convex lens is the right option, जिनको अगर आप पास में रखोगे डिक्शनरी को, आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है तो आपको बहुत क्लियर क्लियर बड़े-बड़े अक्षर दिखाई देंगे। A concave lens of focal length 50 centimeter, a concave lens of focal length, uh, 50 centimeter या convex lens of focal length 5 centimeter और <clears throat> uh, lens of focal length 5 centimeter. तो इसका सही ऑप्शन होगा a convex lens of focal length 5 centimeter. तो 5 सेंटीमीटर की फोकल लेंथ हम यूज करेंगे तो हमारे जो फोकल, अ, सेंटर है वो कहाँ पर बनेगा, 10 सेंटीमीटर। देखिए फो-, फोकल लेंथ 5 सेंटीमीटर ही क्यों चूज करी है, मैं आपको पहले ये समझा दूँ। इसलिए चूज करी है क्योंकि हमें पास का डिस्टेंस देखना है। 50 सेंटीमीटर थोड़ा दूर का डिस्टेंस हो जाएगा, पास में डिक्शनरी 5 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर अगर आप होगी तो आपको उसकी एनलार्ज और इरेक्ट इमेज मिलेगी। इसी वजह से हमने यहाँ पर 5 सेंटीमीटर को चूज किया हुआ है। चलिए आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। We wish to obtain an erect image of an object using a concave mirror of focal length 15 centimetre. अब यहाँ पर हमें क्या करना है, एक इरेक्ट इमेज बनानी है ऑब्जेक्ट की, और कॉन्केव मिरर है हमारा जिसकी फोकल लेंथ है कॉन्केव, ठीक है, और फोकल लेंथ कितनी दी हुई है, फोकल लेंथ है आपकी 15 सेंटीमीटर। तो अब, अ, कॉन्केव मिरर के केस में जैसा मैंने आपको बताया फोकल लेंथ राइट साइड पर होती है, इसलिए हम फोकल लेंथ को क्या लेंगे, माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर लेंगे। What should be the range of distance of object from the mirror?
What is the nature of image and is the image larger or smaller than the object? Draw a ray diagram to show the image formation in this case. अब हमें कैसी इमेज चाहिए है? इरेक्ट इमेज चाहिए है और फोकल लेंथ दी हुई है। अब आपसे सबसे पहले पूछा था कि what should be the range of distance of object from the mirror. अब देखिए ये रहा आपका मिरर, जो कि हर केस में आपको इरेक्ट नहीं इन्वर्टेड और रियल इमेज देता है। और अगर आपको उसकी, सॉरी, इन्वर्टेड और रियल इमेज देता है, और अगर आप उसकी वर्चुअल और इरेक्ट इमेज चाहते हो तो उस केस में क्या करना पड़ेगा आपको, आपको उसके उस केस पे ऑब्जेक्ट को रखना पड़ेगा। केस मतलब कि उसे आपको इन पॉइंट्स के बीच में रखना पड़ेगा, दैट मीन्स फोकस और पोल के बीच में कहीं पर ऑब्जेक्ट को प्लेस करना पड़ेगा, तब जाकर के आपको जो इमेज मिलेगी वो कैसी मिलेगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज आपको इस केस में जाकर के मिलती है। ठीक है, तो ये हो गया वो केस जिसमें आपको इरेक्ट इमेज मिलेगी। तो अगर मैं आपको बताऊं कि what should be the range, तो रेंज क्या होगी, फोकल लेंथ आपको क्वेश्चन में दी हुई है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो आप माइनस मेंशन कर सकते हैं। तो 0 से 15 सेंटीमीटर के बीच में अगर आप ऑब्जेक्ट को प्लेस करोगे तो आपको इरेक्ट इमेज मिलेगी। What is the nature of image, image का नेचर कैसा होगा, तो ये वर्चुअल होगी एंड इरेक्ट होगी। What is the, uh, then, uh, is the image larger or smaller than the object? Obvious सी बात है, इस केस में हमें लार्जर इमेज मिलती है, मतलब काफी बड़ी इमेज मिलती है। ड्रॉ द रे डायग्राम, तो मैंने कच्चा कच्चा सा रे डायग्राम जो है यहाँ पर बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। ठीक है, चलो तो ये क्वेश्चन हमने यहाँ से सॉल्व कर लिया। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो यहाँ से ले सकते हैं। Okay, now so name the type of mirror used in the following situations. कौन से मिरर को आप इन फॉलोइंग सिचुएशंस में यूज करेंगे? हेडलाइट्स ऑफ अ कार। अब देखिए कार के हेडलाइट में अंदर की तरफ मिरर लगा होता है जो कि लाइट को रिफ्लेक्ट करने का काम करता है। अगर मैंने हेडलाइट के अंदर कॉन्वर्जिंग मिरर को लगा दिया तो वो क्या करेगा, सारी लाइट रेस को एक पॉइंट पर आकर के कॉन्वर्ज कर देगा, पॉइंट पर आकर के मिला देगा। जब आप हाईवे पे जाते हो तो आपका गाड़ी की लाइट का फोकस रोड पर होना चाहिए, तो रोड पर होने के लिए मुझे कॉन्केव मिरर का यूज करना पड़ेगा, क्योंकि कॉन्केव मिरर सारी लाइट रेस को रिफ्लेक्ट करके एक ही पॉइंट पर लेकर के आएगा और बीम ऑफ लाइट फोकस्ड होगी। अगर आपने डाइवर्जिंग मिरर यूज कर लिया तो वो लाइट रे को डाइवर्ज कर देगा, जो कि आपके हेडलाइट में ही कहीं फैल जाएंगी और वो फैली हुई लाइट रेस जब बाहर निकलेंगी तो आपकी लाइट की इंटेंसिटी कम हो जाएगी। इसी वजह से सही ऑप्शन इसका होना चाहिए concave mirror. Concave mirror are used as reflectors in headlight of a cars. When a bulb is located at the focus of the concave mirror, अब हाँ, ज़रूरी ये है कि आपको बल्ब को कहाँ प्लेस करना है, कॉन्केव मिरर के फोकस पर, राइट। कॉन्केव मिरर के फोकस पर आपको बल्ब को प्लेस करना है। The light ray after reflection from the mirror travel over a large distance as parallel beam of light intensity, ठीक है, विद अ हाई इंटेंसिटी, ये बात होनी चाहिए। क्योंकि जब आपने, अ, मान लीजिए कि कार की हेडलाइट के पास कॉन्केव मिरर लगा दिया, लाइट बल्ब आपने फोकस पे रखा, सारी लाइट रे उस पे जाएगी और बाहर कैसे आएँगी, पैरेलल आएँगी। यही पैरेलल लाइट रेज आपकी कार की हेडलाइट से बाहर की तरफ जाएगी और आपके रोड में अंधेरे में भी आगे गाय बैठी है, भैंस बैठी है, कौन बैठा है, ये सब चीज़ें आपको आसानी से दिख जाएगी। चलो, तो यहाँ से ये तो क्वेश्चन सॉल्व हुआ। साइड और rear view mirror of a vehicle. अब साइड या रियर व्यू मिरर अगर मेरे पास है तो मुझे एक ऐसा मिरर चाहिए जो कि पीछे का पूरा ट्रैफिक मेरे उस छोटे से मिरर में दिखा दे। अब कॉन्केव मिरर तो भैया अगर दूर की चीज़ है तो बहुत छोटी सी दिखाएगा, लेकिन आ, क्या करेगा, बहुत उल्टी इमेज दिखा देगा। प्लेन मिरर लगाओगे तो वो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस तक ही आपको ऑब्जेक्ट दिखाएगा और सेम साइज का दिखा देगा, तो वो भी गड़बड़ है। कॉन्वेक्स मिरर बहुत सही है क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर क्या करेगा, लार्ज डिस्टेंस को छोटे से डिस्टेंस में कवर, पॉइंट साइज इमेज में कन्वर्ट कर देगा उसे और आपको मिरर में पूरा ट्रैफिक दिखाई दे जाएगा। तो convex mirror is the right option. A convex mirror is used as a side rear view mirror of a vehicle because a convex mirror always forms an erect, virtual and diminished image of object placed anywhere in front of it. A convex mirror has a wider field of view than a plane mirror of the same size. Okay, now solar furnace. अब solar furnace में हमें क्या करना होता है? सोलर फर्नेस एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि हीट प्रोड्यूस करने के लिए यूज किया जाता है। तो हीट प्रोड्यूस करने के लिए क्या ज़रूरी है? जैसे आप लेंस की बात करो तो लेंस के केस में हम क्या करते हैं, जब आपने पेपर जलाया होगा ना सभी ने, ठीक है, तो वो पेपर जलाने के लिए आप जो लेंस यूज़ करते हो वो कॉन्वेक्स लेंस होता है, क्योंकि वो क्या करता है, सारी लाइट रे को फोकस पे लेकर के आएगा। आप बहुत पास पेपर को रखोगे तो सारी लाइट रे आएगी एक ही जगह पे, तो उनकी हीट से वो पेपर जलने लगता है। उसी तरीके से अगर मिरर्स की बात करें तो मिरर में भी जो कॉन्वर्जिंग मिरर होगा हम उसका यूज सोलर फर्नेस में करेंगे, क्योंकि रिफ्लेक्शन के बाद सारी लाइट रे अगर एक पॉइंट पर आकर के मिल रही है तो हमें वहाँ पर ज़्यादा हीट मिल जाएगी। तो large concave mirrors are used to concentrate, concentrate sunlight to produce the heat in solar furnaces. Okay, now let's move on to our next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्थ क्वेश्चन। <clears throat> हुआ गला, गला मेरा ठीक नहीं है, उसे मैनेज कर लीजिएगा। अगर आप यहाँ तक आ, आ गए मेरा वीडियो देखते देखते तो थोड़ा और साथ दे दीजिए ना, चलते हैं आगे। तो नाइन्थ क्वेश्चन है, one half of convex lens is covered with a black paper. अब हमने क्या किया, हमारे पास एक कॉन्वेक्स लेंस था, मैंने उसका आधे हाफ को काले पेपर से ढक दिया। Will this lens, lens, lens बोल रही हूँ, will this lens produces a complete image of the object? Verify your answer experimentally, explain your observation. अब अगर आपके पास एक, अ, मिरर है और आप क्या कर रहे, आपके पास एक लेंस है और अगर आपने उसका हाफ पोर्शन कवर कर दिया तो क्या होगा। तो देखिए, देखिए इसके लिए हमने सबसे पहले कॉन्वेक्स लेंस को बनाया और इसको हम क्या करेंगे, एक बार ऊपर से कवर कर देंगे और एक बार नीचे से कवर कर देंगे। तो जब ऊपर से कवर करेंगे तो क्या होगा, ये देखिए, मान लीजिए ये फोकस है, ठीक है, ये रहा आपका फोकस और ये रहा सेंटर। तो अब जो फोकस से जाएगी यहाँ से जा सकती है और वो रिफ्रैक्ट होने के बाद पैरेलल हो जाएगी, ठीक है। एक लाइट रे हमने किसी और एंगल से ले ली जो कि एक पर्टिकुलर एंगल से डाइवर्ज हो रही है, ठीक है। तो ये लाइट रेज यहाँ आकर मिलेंगी और हमें इस केस में इमेज मिलेगी, ठीक है। अब आ, या आपसे पूछा था कि will this lens produces a complete image of the object, जी हाँ, हमें कंप्लीट इमेज मिलेगी। अब इसके बाद दूसरे केस में और देख लेते हैं कि जब हमने नीचे वाला पोर्शन कवर किया तो देखो इस केस में क्या होगा। इस केस में अगेन हमने एक लाइट रे को क्या करा, पैरेलल लिया, तो ये रिफ्रैक्ट होने के बाद फोकस से होकर के जाएगी, ठीक है। और एक हमने किसी और अनदर एंगल पे लिया तो ये लाइट रे भी जाकर के रिफ्रैक्ट होगी और एक जाकर एक जगह जाकर के मिलेगी। तो हमें दोनों ही केसेस में क्या हो रहा है, जब आप लेंस का कोई भी एक हाफ भी अगर छुपा रहे हो तो दूसरे हाफ में कुछ अलग, देखिए जो लाइट रे इसके इस हिस्से से जाकर के रिफ्रैक्ट होंगी उनसे तो इमेज का फॉर्मेशन हो ही जाएगा। और कैसा इमेज का फॉर्मेशन होगा, तो यहाँ पर पूरा इमेज का फॉर्मेशन होगा। तो अब आपको बात समझ में आई ना, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कर लिया इसको क्लियर। और अगर आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो तो ले ले लीजिए। When the upper half of the lens is covered, in this case a ray of light coming from the object will refracted by the lower half of the lens. These ray may at other side of the lens and to form, form the image given object as shown in the following figure. तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपने इसका अपर पोर्शन कवर कर दिया है तो लोअर पोर्शन से मिल जाएगा, और अगर आपने इसका लोअर पोर्शन कवर किया है तो अपर पोर्शन से आपको इसकी इमेज का फॉर्मेशन हो जाएगा। मतलब दोनों ही केसेस में हमें इमेजेस जो है वो मिलेगी। अब एक और क्वेश्चन है, an object 5 centimetre in length is held 25 centimetre away from the converging lens of focal length 10 centimetre. तो पहली ही लाइन में, अब आप बोलेंगे कि मैम पहली ही लाइन में क्या-क्या दिया हुआ है, तो पहली ही लाइन में आपको तीन चीजें दी हुई हैं। सबसे पहले तो ऑब्जेक्ट की हाइट दी हुई है, that is 5 centimetre, is held 25 centimetre away from converging lens. अब दूसरी चीज आपको बताई हुई है कि लेंस है कॉन्वेक्स, ठीक है, और ये इससे कितनी दूरी पर है, इसके जो ऑब्जेक्ट की लेंथ है, ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है वो है 25 सेंटीमीटर, जिसे हम नेगेटिव लेते हैं क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा हम लेफ्ट साइड कंसिडर करते हैं। Now the focal length is 10 centimetre. Lens की फोकल लेंथ दी हुई है 10 सेंटीमीटर, और क्योंकि ये कन्वर्जिंग लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, इसलिए हम क्या करेंगे, इसलिए हम इसकी फोकल लेंथ को पॉजिटिव लेंगे। क्यों पॉजिटिव लेंगे? क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस में सारे केसेस में इमेज कहाँ बनती है, मैं मतलब सारे केसेस में एक केस को छोड़ के सारी इमेज राइट साइड पे बनती है, इसलिए हमने फोकल लेंथ को क्या लिया हुआ है, यहाँ पे हम फोकल लेंथ को पॉजिटिव लेंगे।
So draw the ray diagram and find the position, size and the nature of image. अब पोजीशन बोले तो आपको इसका इमेज फाइंड आउट करना है, साइज मतलब कि आपको इसकी हाइट फाइंड आउट करना है इमेज की, एंड नेचर रियल है, वर्चुअल है, इन्वर्टेड, डायरेक्ट, कौन सी इमेज आपको मिल रही है, ये सारी बातें आपको बतानी है। अब यहाँ पे हमें दो बात, दो चीज़ें दी हुई थी, एक तो हमें एफ दिया हुआ है और यू की वैल्यू दी हुई है। यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, हम लगाएंगे लेंस फॉर्मूला। तो लेंस फॉर्मूला क्या कहता है, लेंस फॉर्मूला कहता है one by F equals to होता है one by V minus one by U. हम यहाँ पे वैल्यू सारी पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा one upon ten, one by V की जगह हम वी लिखेंगे, यू की जगह हम लिखेंगे minus twenty five which is minus minus plus twenty five centimetre and this is ten centimetre. Okay, तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा one upon ten minus one by twenty five और वन बाय वी। अब इसे कैसे सॉल्व करते हैं, हम इसका एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा, अ, फाइव से हम इसे देंगे तो फाइव टू ज़ा फाइव फाइव ज़ा two ones and five ones, that is five five ज़ा ट्वेंटी फाइव इंटू टू, तो ये हो जाएगा टू फिफ्टी। ठीक है, अब यहाँ पे हमने इसका बेस ले लिया फिफ्टी। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं, तो जिन बच्चों को नहीं आता है बहुत ध्यान से देख लीजिए, ये जीरो से जीरो कैंसिल, यहाँ आ जाएगा फाइव। ठीक है, अब ट्वेंटी फाइव के लिए हम क्या करेंगे, one by twenty five into fifty, तो five five and five one and zero, five one and five two, तो हो जाएगा five minus two that is three by fifty will be V. या फिर हम इसे क्या लिख सकते हैं, अगर मैं इसे यहाँ लिखूँ थ्री है ना, ये थ्री बाई फिफ्टी, तो वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वी की वैल्यू आएगी फिफ्टी बाय थ्री, जिसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, तो इसे भी सॉल्व कर लीजिए, तो ये हो जाएगा थ्री वन, ओके, तो ये हो जाएगा आपके पास two and zero and, uh, eight times. ठीक है, पॉइंट लगाएंगे तो ये सिक्सटीन पॉइंट सिक्स समथिंग जो है, थोड़ा सा मैं कहाँ कहीं ना कंफ्यूज सी हो गई थी, बट ठीक है। तो वी की वैल्यू आ गई हमारे पास सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। ठीक है, जो कि कैसी वैल्यू आ रही है, पॉजिटिव वैल्यू आ रही है। दैट मीन्स कि अगर यहाँ पर इमेज बन रही है और अगर लेंस आपका कॉन्वेक्स है तो वो डेफिनेटली रियल इमेज बनेगी, क्योंकि इमेज का पोजीशन किस साइड होना चाहिए, राइट साइड होना चाहिए फॉर रियल। अब हमें बताना है हाइट क्या होगी। तो देखिए हमारे पास ना एक फॉर्मूला होता है जिसको, अ, मैं इसको रफ कर रही हूँ, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स हमें वैल्यू याद रखनी है। अ, वी जो होता है वो होता है वी बाय यू।
मैग्निफिकेशन, जो कि ये भी होता है H I upon H naught. तो हम इन दोनों को भी इक्वेट करा सकते हैं। तो that means V by U equals to H I upon H naught. Clear है? अब यहाँ से हमें वी की वैल्यू पता है, यहाँ से हमें यू की वैल्यू पता है which is minus twenty five, they all are in centimetres, and H I की वैल्यू हमें निका-, आ, नहीं पता है, एच नॉट की वैल्यू दी हुई है 5 सेंटीमीटर। और क्योंकि ऑब्जेक्ट, अब देखिए ऑब्जेक्ट किस साइड होता है, हमेशा लेफ्ट साइड पर होता है, लेकिन यहाँ पे हाइट की बात की जा रही है। तो जब ऑब्जेक्ट आपका इस डायरेक्शन में होता है, मतलब अगर इस एक्सिस के पॉजिटिव डायरेक्शन में होता है तो हाइट को आप पॉजिटिव लेते हो, अगर ऐसा होता है इमेज तो आप उसे नेगेटिव लेते हो। तो ऑब्वियस सी बात है जब आप इसको सॉल्व करोगे तो एच आई नेगेटिव आना चाहिए, क्योंकि इस केस में इमेज कैसी बनना चाहिए, इन्वर्टेड, क्योंकि वी की वैल्यू कितनी है 16.6, जो कि कब होगी, जब लेंस के इस साइड पर इमेज बन रही होगी, और वो कैसी होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए हाइट, क्योंकि इन्वर्टेड इमेज है। तो देख लेते हैं यहाँ से नेगेटिव वैल्यू बिल्कुल आ ही जाएगी। तो हम इसे जब सॉल्व करेंगे तो 16.6 into 5 divided by minus twenty five करेंगे equals to H I five five, ठीक है। हम इसे फर्दर सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा 5 इंटू 10, ठीक है। मतलब इसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू आएगी जिसका वैल्यू मैं यहाँ पे डायरेक्टली आपको बता दे रही हूँ, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा अगर मैं कैलकुलेशन करूँगी। तो ये देखिए v की वैल्यू आ गई 16.66 सेंटीमीटर्स, और जब आपने h की वैल्यू लगाई, निकाली तो जैसा हम कर रहे थे वैसा ही यहाँ पर भी सॉल्व किया हुआ है, माइनस थ्री पॉइंट थ्री आ रही है, which is very very right. और this is the ray diagram जहाँ पर हमने ऑब्वियस सी बात है फोकल लेंथ हमारी कितनी दी हुई थी, फोकल लेंथ हमें दी हुई थी 10 सेंटीमीटर और ऑब्जेक्ट उससे 25 सेंटीमीटर दूर था, मतलब फोकस से काफ़ी दूर है। तो इस केस में जो इमेज बनेगी वो किस तरह से बनेगी, थोड़ी ऑब्जेक्ट से छोटी बन रही है, चलेगा। और उसके बाद पूरा रे डायग्राम इस तरह से हम शो कर सकते हैं। अब चलिए आगे बढ़ेंगे और फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। A concave lens of focal length 15 centimetre. अब मेरे पास एक कॉन्केव लेंस है जिसकी जो फोकल लेंथ दी हुई है वो मुझे दी हुई है 15 centimetre, that means this distance is 15 centimetre, ठीक है। ये ऑप्टिकल सेंटर है और ये फोकल है और ये आपका सी वन है and this is your, uh, C2 and this is your F2. Okay, तो 15 सेंटीमीटर फोकल लेंथ दी हुई है and image 10 centimeter from the lens forms an image 10 centimeter from the lens. अब ये एक इमेज बना रहा है, कहाँ बना रहा है, यहाँ बना रहा है 10 सेंटीमीटर फ्रॉम द लेंस, यहाँ पर आपकी इमेज बन रही है, ठीक है। अब how far is the object placed from the lens, अब ऑब्जेक्ट को हम कहाँ रखें, ड्रॉ द रे डायग्राम। तो सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पर क्या निकालना है, यहाँ पर आपको यू की वैल्यू निकालना है। वन अपॉन एफ को हम क्या रखेंगे, माइनस लेना पड़ेगा क्योंकि ये लेफ्ट साइड पर है एंड v की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको 10 centimetre which is also negative क्योंकि ये भी लेफ्ट साइड पर है, तो minus ten and minus U. अब हम इसे सॉल्व कर लेंगे, ये हो जाएगा माइनस फिफ्टीन माइनस टेन और equals to minus one by U, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। जिन बच्चों को नहीं आता है तो मैं उनको बहुत अच्छे से बता देती हूँ कि किस तरह से करना है। एंड ये टेन हो गया, फाइव वन टू, ठीक है, ये आ जाएगा आपका थर्टी। तो जब आप इसे डिवाइड करेंगे तो टू, ठीक है, एंड यहाँ पे आपको मिलेगा थ्री इक्वल्स टू ये, तो ये कितना हो जाएगा माइनस फाइव बाई थर्टी, ठीक है, माइनस वी। तो अब इसको और फर्दर सॉल्व करें तो thirty divided by five equals to minus one by U, ये हो जाएगा सिक्स, ठीक है। तो वैल्यू कितनी आ रही है आपकी, जैसा कि आप देख सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ थोड़ी सी मिस हो गई कि यहाँ पे जो वैल्यू है ना थोड़ी सी गड़बड़ आ रही है। क्यों गड़बड़ आ रही है? क्योंकि मैंने एक छोटी सी मिस्टेक कर दी जो आपने मुझे नहीं बताई। माइनस वन बाय टेन जब इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा ना, तो ये प्लस होगा, ये प्लस होगा, तो ये हो जाएगा वन बाय थर्टी, ठीक है। कितना हो जाएगा जब मैं इसको सॉल्व करूंगी तो वन बाय थर्टी होना चाहिए और ये हो जाएगा माइनस वी, तो वी की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस थर्टी सेंटीमीटर। तो v जो है ये आपको कहाँ मिलेगा, थर्टी सेंटीमीटर लेंथ से मिलेगा, मतलब कि यहाँ कहीं मिलेगा और काफ़ी वर्चुअल इसकी रे होगी। तो इसका रे डायग्राम हम कैसे बना सकते हैं तो वो भी देख लेते हैं। तो ये देखिए, ये रहा आपका लेंस, नहीं कॉन्केव लेंस है, मैंने कॉन्वेक्स लेंस बनाया हुआ है। ये रहा कॉन्केव लेंस, यहाँ है ऑप्टिकल सेंटर, ये है फोकस और ये है आपका टू एफ वन, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है, पंद्रह सेंटीमीटर तो इसकी फोकल लेंथ है और ऑब्जेक्ट को आपने बहुत पास यहाँ पे रखा हुआ है। अब देखिए जब लाइट रे पैरेलल जाएगी तो क्या होगी, इस तरह से डाइवर्ज हो जाएगी, ठीक है। और अगर ऑप्टिकल सेंटर या आ, इसके पास जाएगी, सी टू की तरफ जाने की कोशिश करेगी जिसको अपन टू एफ टू भी कहते हैं, तो भी क्या होगा, डाइवर्ज हो जाएगी, ठीक है। तो भाई ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली लाइट रेज को अपन क्या करते हैं, वैसे का वैसे ही ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अब यहाँ से तो ये डाइवर्ज हो गई, तो हम इसे क्या करते हैं, पीछे की तरफ कहीं पर मिलाते हैं, ठीक है। तो पीछे की तरफ कैसे मिलेगी, ये आपने इसको इस तरह से मिला दिया और एक लाइट रे अगर हम और कंसिडर कर लें तो ये भी आपके, जैसे मान लीजिए कि एफ टू से जा रही है, एफ टू की तरफ जा रही है तो उसे पैरेलल हो जाना चाहिए था, तो ये लाइट रे आकर के कहीं दूर मिलेंगी। और अगर मैं इसका प्रॉपर रे डायग्राम आपको बना करके बताऊं तो कुछ इस तरह से बनेगा, जो कि कितने सेंटीमीटर पर होगा आपका ऑब्जेक्ट, थर्टी सेंटीमीटर पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ होना चाहिए, तब जाकर के आपको इमेज इस तरह से मिलेगी। ओके, मैंने एक चीज़ गड़बड़ कर दी थी, सॉरी सॉरी, मैंने आपको एक चीज़ ये बता दी थी हम्म। मैंने रे डायग्राम में एक छोटी सी मिस्टेक की थी कि मैंने, अ, यू का जो डिस्टेंस है वो एक्चुअल में ऑब्जेक्ट का इमेज का डिस्टेंस ले लिया था, लेकिन एक्चुअल में मुझे दूसरा डिस्टेंस लेना चाहिए था। चलिए उसको बना लेते हैं। ये हो गया आपका 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर आपने ऑब्जेक्ट को रखा है। अब एक राइट रे ऐसे जा रही है, एक ऑप्टिकल सेंटर से जा रही है, तो ये डाइवर्ज हो जाएगी और ये यहाँ आकर के इस तरह से मिलेगी। ठीक है, तो ये है आपका प्रॉपर रे डायग्राम। चलिए, तो इस क्वेश्चन के बाद हम आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। Is at a distance of 10 centimetre from a convex mirror of focal length 15 centimetre, find the position and nature of the object. अब यहाँ पे आपको एक मिरर दिया हुआ है जो कि है कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर कैसा मिरर है? जो हमेशा पॉइंट साइज इमेज मतलब कि छोटी इमेज देगा। अब यहाँ पे आपको ये बताया हुआ है कि ऑब्जेक्ट का जो पोजीशन है मिरर के सामने 10 सेंटीमीटर है, मतलब कि यू की वैल्यू दी हुई है 10 सेंटीमीटर और ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट साइड होता है, इसलिए इसको माइनस टेन कर देना। अब इसके बाद फोकल लेंथ दी हुई है, तो फोकल लेंथ क्या होती है कॉन्वेक्स मिरर की? पॉजिटिव, इसलिए हम इसे लेंगे plus ten centimetre positive. Okay, क्यों पॉजिटिव? क्योंकि ये किस साइड होती है? ये वर्चुअल इमेजेस बनाती है, इसलिए हम इसे किस साइड लेते हैं? इनसाइड द मिरर। ठीक है, मतलब कि यहाँ पे, यहाँ पे इसकी फोकल लेंथ है यहाँ पे। ओके, और ये साइड है आपका राइट साइड, और राइट साइड की सारी चीजों को पॉजिटिव लेना होता है। अब यहाँ से हमें v की वैल्यू निकालना है, तो we will use mirror formula which is 1 upon f equals to 1 by v plus 1 by u। Now इसको रखेंगे 10, यहाँ से v की वैल्यू हमें नहीं पता, एंड ओके फिर फोकल लेंथ 15 है, मैंने यहाँ पे गलती से 10 लिख दिया है, अच्छा हुआ देख लिया, नहीं तो फिर से फिर से हमें न्यूमेरिकल को सॉल्व करना पड़ता। और बच्चों एग्जाम के टाइम में ना आप लोग भी ये बात का ध्यान रखो कि हमें कभी भी साइन को, वैल्यू को बहुत ध्यान से लिखना है, इस तरह से हड़बड़ी गड़बड़ी ना करें जैसा कि अभी मेरे से हो गई। अब वन बाई यू क्या है आपका? माइनस है, जो कि है प्लस, अ, टेन, तो माइनस हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, क्योंकि ये प्लस था, प्लस माइनस मिलके माइनस हो गया, ये हो जाएगा वन बाई फिफ्टीन इक्वल्स, और ये माइनस इधर जाएगा तो plus one by ten equals to one by B, इसका एलसीएम लेंगे तो थर्टी हो जाएगा। जिन बच्चों को नहीं आता, अभी इसके पहले के क्वेश्चन में मैंने समझाया कैसे कर सकते हैं, तो देख लीजिएगा। तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, तो ये हो गया two plus three equals to one by V, ठीक है। तो वी की वैल्यू यहाँ से कितनी आ रही है, अगर इस क्वेश्चन को हम सिर्फ सिंपली सॉल्व करें तो thirty divided by five that is six centimetre will be your distance of image. तो इमेज कितनी दूरी पर बनेगी, तो इमेज जो है वो छः सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगी। मतलब कि अगर ये कॉन्वेक्स मिरर है और ऑब्जेक्ट यहाँ कहीं पर रखा हुआ है टेन सेंटीमीटर की दूरी पर, तो इमेज उसकी यहाँ पर बनेगी, ठीक है। अब इसके बाद अगर कोई पूछे कि कितना इसका मैग्निफिकेशन है, नेचर क्या है, तो देखो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है minus V by U in case of mirror. Lens का केस है तो पॉजिटिव ले लेना है, मिरर का केस है तो माइनस ले लेना है। अब वी की वैल्यू आपको यहाँ पर दी हुई है सिक्स सेंटीमीटर, यू की वैल्यू दी हुई है कितनी दी हुई है टेन सेंटीमीटर। जब इसको सॉल्व करोगे तो इसकी वैल्यू आएगी थ्री बाय टू, ठीक है।
तो आप, आप इसे अगर और फर्दर सॉल्व करोगे तो आपको जो वैल्यू है वो कितनी मिलेगी, मैग्निफिकेशन देखिए वी की वैल्यू कितनी आई है आपकी, 6 सेंटीमीटर है और यू की वैल्यू है 10 सेंटीमीटर, तो मैंने कुछ गड़बड़ करी है, बिल्कुल करी है, ये हो जाएगा 3, ठीक है। मतलब कि अगर मैं इसको और सॉल्व करूँगी तो माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव समथिंग, अ, या, अ, वैल्यू जो है मेरे पास आएगी, जो कि बिल्कुल आपको आंसर देखिए कैसे सॉल्व किया, ये हो गया 5, तो हम लगाएँगे पॉइंट, तो ये हो जाएगा एक ज़ीरो यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, अ, 6, तो 0.6 समथिंग कुछ वैल्यूज हमारे पास यहाँ पर आएगी। तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू कैसी है, जब अगर 1 से कम मैग्निफिकेशन की वैल्यू आती है दैट मीन्स कि इमेज का साइज कैसा होता है, आपके ऑब्जेक्ट के साइज से छोटा होता है, ठीक है ना। तो इस केस का फाइनल आंसर जो होगा वो होगा पोजीशन है virtual erect and 6 centimetre in, uh, in, uh, mirror, मतलब कि बिहाइंड द मिरर आप इसे बोल सकते हैं। और मैग्निफिकेशन क्योंकि 1 से छोटा है इसलिए इमेज ऑब्जेक्ट से छोटी बनेगी। आप अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं इसका सॉल्यूशन का तो बेशक यहाँ से ले सकते हैं। चलिए अब आगे चलेंगे और देखेंगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो the magnification produced by the plane mirror is plus one, what does this mean? अब देखिए मैग्निफिकेशन की वैल्यू अगर 1 के बराबर होती है या 1 से छोटी होती है या 1 से बड़ी होती है या 1 से छोटी होती है तो इसके तीन बातें होती हैं। जब आप 1 by U M equals to minus V by U से वैल्यू निकालते हैं मैग्निफिकेशन की, या फिर H I upon H naught से वैल्यू निकालते हैं, और अगर वो 1 के बराबर होती है इसका मतलब ऑब्जेक्ट का और इमेज का जो साइज है वो बिल्कुल सेम है, है ना। इमेज और ऑब्जेक्ट का साइज सेम है। दैट मीन्स कि अगर 10 सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट है तो 10 सेंटीमीटर की ही उसकी इमेज बनेगी। अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू ज़्यादा है दैट मीन्स कि ऑब्जेक्ट का जो साइज़ है, ठीक है, वो इमेज के साइज़ से छोटा है, इमेज बहुत बड़ी बन रही है, लार्ज इमेज बन रही है, 10 सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट आपको 20 सेंटीमीटर का दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब कि वो मैग्निफिकेशन वहाँ पर ज़्यादा है और ऑब्जेक्ट एनलार्ज्ड इमेज बना रहा है, एनलार्ज्ड इमेज जो है मिरर क्रिएट करके दे रहा है ऑब्जेक्ट की। और अगर मैग्निफिकेशन की वैल्यू 1 से कम है, पॉइंट में है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो ऑब्जेक्ट है वो कैसा है, ऑब्जेक्ट का साइज इमेज, इमेज के साइज से बड़ा है। अब यहाँ पे दो बातें और याद रखनी है कि अगर मैग्निफिकेशन का साइन माइनस आ रहा है दैट मीन्स कि रियल इमेज बनेगी, और अगर मैग्निफिकेशन का साइन पर प्लस आ रहा है तो वर्चुअल इमेज इस केस में आपको मिलती हुई दिखती है, बनती हुई दिखती है। तो इन बातों का, इन पॉइंट्स का आपको ध्यान रखना है। तो दिस इज योर मैग्निफिकेशन से रिलेटेड कुछ ट्रिक्स एंड टिप्स। अब ये तो हो गया प्लेन मिरर का केस, तो ये पूरी जो, अ, लाइंस लिखी हुई हैं अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए। देखिए बहुत अच्छे से लिखना है, बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट।
चलिए आगे चलेंगे। An object 5 centimetre in length is placed at a distance 20 centimetre. अब देखिए लेंथ दी हुई है, मतलब कि ऑब्जेक्ट का साइज दिया हुआ है। दैट मीन्स हमें यहाँ पे एच आई की वैल्यू दी हुई है 5 centimetre. The distance of 20 centimetre in front of a convex mirror. अब ये जो ऑब्जेक्ट है इसका डिस्टेंस है 20 सेंटीमीटर, मतलब 20 सेंटीमीटर ये ऑब्जेक्ट मिरर के सामने रखा हुआ है। रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको दिया हुआ है 30 सेंटीमीटर। फाइंड द पोजीशन, मतलब कि आपको वी बताना है और नेचर बताना है। अब देखिए यहाँ पर आर दिया हुआ है 30 सेंटीमीटर, तो एफ हम निकाल सकते हैं क्योंकि एफ की वैल्यू होती है आर बाई टू, तो यहाँ से 30 बाई टू आपकी वैल्यू आएगी, दैट इज 15 सेंटीमीटर। और ये पॉजिटिव होगी। क्यों पॉजिटिव होगी मैंने अभी अभी आपको बताया था। अब यहाँ से हम v निकाल लेंगे क्योंकि हमें f भी पता चल चुका है। तो v निकालने के लिए क्या करें, तो f one upon f equals to one by v plus one by u कर दीजिए। ये होता है मिरर फॉर्मूला। अब f की जगह पर मैं क्या रखूंगी, 15 सेंटीमीटर रख दूंगी, काफ़ी आसान है। V की जगह पर मुझे क्या रख देना है, तो v की जगह कुछ नहीं रखेंगे क्योंकि हमें पता ही नहीं, हमें निकालना है। U की जगह क्या रखेंगे, तो माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर हम यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे। और जब ये माइनस ट्वेंटी प्लस से मिलेगा तो क्या होता है, plus and plus minus minus हो जाएगा। अब ये माइनस इस साइड आएगा तो माइन फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी कर देंगे और ये हो जाएगा वन बाई वी। अब हम इसे फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो 15 और 20 का एलसीएम ले लो बच्चों, कितना होता है पाँच थ्री फाइव। देखो मैं तो हिंदी में ज-, बहुत फटाफट से याद रखती हूँ इनको, इसलिए मैं बोलती हूँ पाँच थ्री पंद्रह, पाँच चौके बीस, इस तरह से मैं बोलती हूँ। तो अगर आपको हिंदी में याद है तो हिंदी में बोलिए, और अगर इंग्लिश में याद हो तो इंग्लिश में बोल सकता है, एज योर विश, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 60, है ना। तो आप एलसीएम आपको आपने ले लिया, अब इसे बेस में रख दीजिए, ठीक है। और यहाँ से हम इसे सॉल्व कर लेंगे one by fifteen into sixty, ठीक है। तो ज़्यादा टेंशन नहीं लो, लो टी थ्री से डिवाइड कर दो 4, तो यहाँ पे कितना आएगा 4, है ना, और ये हो जाएगा आपका 3, ठीक है। 4 और 3 7 by sixty equals to one by V, तो ये हो जाएगा सिक्सटी बाई सेवन, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका एट, सिक्सटी को डिवाइड करना है, हम्म, तो ये होगा 8 टाइम्स दे दो भैया इसको, ये हो जाएगा four point eight point five something. तो v की वैल्यू आएगी 8.5 सेंटीमीटर, और पॉजिटिव वैल्यू आ रही है तो चलेगा क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर है और वर्चुअल इमेज बनाएगा, वर्चुअल इमेज हमेशा राइट साइड पर होती है। तो यहाँ से हमें 8.5 सेंटीमीटर v की वैल्यू मिल गई। लेकिन अब उनसे आपसे उन्होंने आपसे पोजीशन, नेचर और साइज भी बोला है, और जब आपसे बोले ना बच्चों की साइज भी निकालिए तो मतलब मैग्निफिकेशन आपको यूज यहाँ पर करना है। तो अब देखो मैग्निफिकेशन अगर आपको यहाँ से दिखाई दे रहा है, मैं दिखाई दूं ना दूं लेकिन आपको सॉल्यूशन दिखाई देना चाहिए। मैग्निफिकेशन होता है minus V by U, या फिर H I upon H naught. तो हम इन दोनों रिलेशंस को इक्वेट कराएँगे अगेन। तो वी की वैल्यू कितनी है, एट पॉइंट ओ, ओ, हाँ, वी की वैल्यू है 8.5 एंड यू की वैल्यू है माइनस ट्वेंटी, ठीक है। एंड एच आई हमें दिया हुआ है, इमेज का नहीं, ये ऑब्जेक्ट हाइट दी हुई है हमें, अ, जो कि कितनी है 5 सेंटीमीटर। तो H I divided by 5 हम कर देंगे, 8.5 into five equals to H I, यहाँ पर हमने लिखा divided by 20 which is minus twenty and minus twenty क्यों होगा, तो इसके लिए यहाँ पर एक बात सुन लीजिए, ये माइनस है तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये वापस से 20 हो जाएगा। एंड जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो 8.5 बाय 4 आप कर लीजिएगा तो आपको इमेज की हाइट मिल जाएगी, जो कि कैसी होगी, जो कि आपको कैसी मिलने वाली है, जो कि आपको थोड़ी थोड़ा सा क्वेश्चन मुझे लग रहा है गड़बड़ कर दिया क्या मैंने। तो जल्दी का काम शैतान का काम होता है, बिल्कुल होता है, क्योंकि यहाँ पे 20 सेंटीमीटर है और मैं इसे, हाँ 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 ठीक है ना, तो सही तो वैल्यू आएगी, छोटा ही इमेज मिलेगी ना। तो देखिए कॉन्वेक्स मिरर के केस में जब आप इसको सॉल्व करोगे तो एच आई की जो फाइनल वैल्यू आपको मिलेगी यहाँ से वो कितनी मिलने वाली है, आ, वो आपको अप्रॉक्स मिलेगी 2.2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखो एच डैश की वैल्यू कितनी आ रही है 2.2 सेंटीमीटर, और एच आई की वैल्यू कितनी थी, तो यहाँ से एच आई की वैल्यू थी 5 सेंटीमीटर। तो ऑब्जेक्ट की हाइट और इमेज की हाइट को देख करके आपको क्या समझ में आ रहा है कि इमेज की हाइट बड़ी है और ऑब्जेक्ट छोटा है। दैट मीन्स कि मैग्निफिकेशन, अ, कैसा मिला है आपको इस केस में, तो इस केस में जो मैग्निफिकेशन है वो छोटा है क्योंकि ऑब्जेक्ट 5 सेंटीमीटर का था और उसकी जो इमेज बन रही है वो उससे छोटी बन रही है, पॉइंट साइज मिल रही है, magnification 1, that means virtual erect and small size image आपको इस केस में मिलेगी। आप भी सोच रहे होंगे ना कि मैम कहीं कहीं गड़बड़ी कर देती है। भाई देखिए लाइव जब आपकी क्लास लेते हैं ना तो थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती है, अगर आराम से कैलकुलेशन करेंगे तो कोई टेंशन नहीं, बट ठीक है चलता है। An object of question number 15 देख लेते हैं। An object of size 7 centimetre. अब देखिए यहाँ पर ऑब्जेक्ट का साइज दिया हुआ है 7 centimetre is placed twenty, uh, 27 centimeter in front of a concave mirror. अब यहाँ पे कॉनकेव मिरर है जो कि कितना है 20 सेंटीमीटर। हम इसे 27 सेंटीमीटर को माइनस लेंगे क्योंकि ये कहाँ पर प्लेस होगा, लेफ्ट साइड पर होगा। फोकल लेंथ यहाँ पर दी हुई है 18 सेंटीमीटर, तो फोकल लेंथ भी क्या होगी, माइनस होगी, minus eighteen centimetre. At what distance from the mirror should a screen be placed so the sharp focused image can be obtained? Sharp focused image हमें चाहिए है, तो सिंपल सी बात है, हम इमेज बता देते हैं कि कहाँ पर बनेगी, वहाँ पर आप स्क्रीन को रख लीजिए। तो देखो कैसे निकालेंगे, तो one upon F equals to one by V plus one by U हम यहाँ करेंगे। एफ की वैल्यू कितनी है, माइनस अठारह, वी की वैल्यू निकालनी है और यू की वैल्यू आपको दी हुई है माइनस ट्वेंटी सेवन, तो plus minus minus twenty seven.
ये हो जाएगा 18 plus 27 equals to one by V. Again LCM मैं आपको बता देती हूँ, ये हो जाएगा 18 27, ठीक है, 6 9 2 3 1 2 1, ये हो जाएगा 3 3 3 3 3, ओके एंड 2, ये कितना हो जाएगा 27 एंड 2 54, है ना। तो इसका एलसीएम कितना आएगा 54, यहाँ पर एलसीएम आ जाएगा। अब आप इसे सॉल्व कर लीजिए, 18 से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा, ये होगा 54 बाई 27 जो कि दो टू टाइम्स जाएगा, तो माइनस थ्री बाई, प्लस टू, तो ये हो जाएगा वन बाई फिफ्टी फोर, मतलब v की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास माइनस फिफ्टी फोर। ओके, तो यहाँ से v आ गया है माइनस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है कॉन्केव मिरर है, रियल इमेज आपको कब तभी मिलेगी जब इमेज कहाँ पर हो, आपकी लाइफ लेफ्ट साइड पर ही अपीयर होने चाहिए। दैट मीन्स कि माइनस फिफ्टी फोर उसका सही आंसर है, माइनस फिफ्टी फोर के डिस्टेंस पर आपकी जो इमेज है वो होनी चाहिए। अब इसके बाद आपसे क्या पूछा है, uh, at what distance from the mirror should a screen be placed so that the sharp focused image can be obtained? तो at 54 centimeter पर हम उसे रख देंगे। साइज भी हमें निकालना है, तो अब देखिए मैग्निफिकेशन का वही रूल यूज करेंगे, minus V by U equals to H I upon H naught हम करेंगे। तो माइनस फिफ्टी फोर यहाँ पे लिखेंगे, यू की वैल्यू कितनी होगी minus twenty seven and H I की वैल्यू हमें निकालनी है, एच नॉट हमें दिया हुआ है सेवन सेंटीमीटर। ओके, नाउ यहाँ ऑब्जेक्ट का हाइट अब तो पॉजिटिव ही लेते हैं, तो वो पॉजिटिव ही हमने ले लिया। अब ये माइनस से minus cancel and this twenty seven is divided, uh, two times, twenty seven to ज़ा फिफ्टी फोर हो जाएगा, तो ये 2 आ गया, लेकिन कैसा आ रहा है माइनस का आ रहा है, और इंटू सेवन, तो एच आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास 14 centimetre is H I which is negative. तो ये नेगेटिव साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, तो नेगेटिव साइन ये इंडिकेट कर रहा है कि अगर आपने कॉन्केव मिरर के सामने कोई ऑब्जेक्ट रखा है तो उसकी एनलार्ज आपको कैसी इमेज मिल रही है, एनलार्ज इमेज मिल रही है, क्योंकि एच आई की वैल्यू एच नॉट से ज़्यादा आई है, है ना। लेकिन कैसी मिलेगी आपको, ये रियल इमेज मिलेगी, इसको कहाँ मिलेगी और आपके मिरर के सामने ही मिलेगी। तो आखिरी में आंसर यही है कि साइज कैसा है, मैग्निफिकेशन लार्ज है, मैग्निफिक, मैग्नीफाइड इमेज मिलेगी, रियल मिलेगी, इन्वर्टेड मिलेगी और इन फ्रंट ऑफ मिरर बनेगी। चलिए, तो ये अगर आप स्क्रीनशॉट में लिखना चाहते हैं, लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। ये रहा आपका actual ray diagram. Now let's move on to our, uh, second last question, which is find the focal length of lens of power minus 2 diopter. What type of lens is this? अब देखिए आपको पावर दी हुई है माइनस टू डायप्टर, ठीक है। फोकल लेंथ क्या होती है, वन बाई पी कर दीजिए तो ये हो जाएगा one by P, that means, uh, minus two, ये माइनस वैल्यू आपको क्या दिखा रही है, minus zero point five centimetre metre जो है, सॉरी डायप्टर, अ, मीटर में होता है, तो फोकल लेंथ आपकी माइनस आ रही है। और किस लेंस की फोकल लेंथ माइनस होती है, तो माइनस होती है कॉन्केव लेंस की, क्योंकि कॉन्केव लेंस का इमेज फॉर्मेशन लेफ्ट साइड पर ही होता है, इसलिए हम इसकी फोकल लेंथ को भी क्या लेंगे, negative focal length. That means कि ये क्या है, एक कॉन्केव लेंस है। क्लियर? चलो, बहुत इजी सा क्वेश्चन था, स्क्रीनशॉट लेना है, मेरी राइटिंग में लोगे हो सकता है समझ में ना आए, इसलिए मैं यहाँ पर प्रिंट भी यहाँ पर आपके लिए लगाया हुआ है, आप बहुत अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है, तो माइनस जीरो पॉइंट फाइव आना चाहिए, ये माइनस की मिस्टेक है यहाँ पे। ओके, चलो, A doctor has prescribed a corrective lens of power plus, uh, 1.5 diopter. Find the focal length of the lens. अब देखिए 1.5 डायप्टर था, फोकल लेंथ निकालने के लिए क्या करेंगे, 1 बाई पी कर देंगे, तो वैल्यू कितनी आएगी आपके पास, 66 सेंटीमीटर। ठीक है, uh, find the focal length of lens and it is prescribed lens diverging और कॉन्वर्जिंग। तो भाई आपको ये बताना है कि जो वैल्यू आई है यहाँ पे ये डाइवर्जिंग लेंस है या फिर कॉन्वर्जिंग लेंस है। तो प्लस वैल्यू किसकी होती है, कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ होती है, तो प्लस है दैट मीन्स कॉन्वेक्स लेंस तो कॉन्वर्जिंग होता है। तो ये लेंस कैसा है, because the focal length is positive the prescribed lens is converging, that is convex lens यहाँ पर हमने यूज किया होगा। तो आई होप ये जो NCERT सॉल्यूशन है ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। बिल्कुल आपके ही तरह मैंने ये सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किया है। एक बार बस आपको NCERT को गो थ्रू करना है और आपको हर तरीके के क्वेश्चंस बन जाएंगे। इन टेक्स्ट क्वेश्चंस को भी हमने सॉल्व कर लिया है। अब बारी है NCERT एग्जाम्पलर की, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। एग्जाम की तैयारी को करना है बेहतर, तो आज ही सब्सक्राइब करिए Step Up Academy को, where you can learn today and lead tomorrow. मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।